विश्वास नहीं होता मेरा ये प्रयास विफल कैसे हो गया एक बर और प्रैत्न करना होगा मुझे सुर्यास्त हो गया सावित्री सुर्यास के साथ तुमारा वरत संपन हुआ सावित्री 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 तुम यही विश्लाम करो सावित्री तुम्हें ऐसी अवस्ता में देखना मेरे लिए असान ही है क्यों कहा मिल तुम्हें इतना कुठोर वरत करने के लिए स्वामी इससे अच्छी अवस्ता तो मेरी कभी भी नहीं थी आप चिंता मत कीजिए आप तो बस मुझे आश्यफात दीजी स्वामी कि जस कामना के साथ मैंने ये प्रत किया है वो पूर्ण हो जाए मुझे इस प्रत का सुफल प्राप्त हो जाए स्वामी सावित्री मेरी शुब कामना सदा तुम्हारे साथ ऐसी भक्ति और निष्ठा का मान तो मां भी अवश्य रखेंगी वो तुम्हें आशिश अवश्य देंगी तुम्हारे सारी कामना अवश्य पूरी होंगी कोई चहाकर भी नहीं रोख सकता तुम जो चाहो की होगा सावित्री अपने स्वामी के जीवन के लिए इन्होंने इतना कठोर व्रत किया और उन्हें ही ज्यात नहीं देवी सावित्री मैं तो आपको आपका व्रत करने से नहीं रोख सका किन्तो ये भी सत्य है आयूस सभी की समाप्त होती है तृष्णा एक ऐसी इच्छा है और कल भही होगा जो विधी का विधान है ये व्रत तो धर्म के पत पर देवी सावित्री का एक छोटा सा भाग था उनकी धर्म निष्ठा और उनके आत्म विश्वास का वास्तविक जमतकार तो अभी होना शेश था मा आपको कोटी कोटी धन्यवाद आप ही की क्रपा से मैं अपने तीन दिन का व्रत संपन कर सकी मा देवर्शी नारत की भवेश्यवाणी की अनुसार अज मेरे स्वामी के जीवन का अंतिम दिवस है इस अनर्थ को टालने के लिए मैंने अपने फ्रत का पहला पढ़ाव पार कर लिया है मा यह तो पारण्टों में तब ही करूँगी जब उनकी मृत्यू टल जाएगी मा अब मुझे साहस और शक्ती प्रदान कीजी और आपकी ख्रपा से मा आज का दिन उनके जीवन का अंतिम दिवस नहीं अब भी तो उनके नवीन जीवन का प्रदम दिवस बना सको सावित्री सावित्री देखो सावित्री तुमारे व्रत के पराण के लिए मैंने कितने स्वाधिस ट्विंजन पकाए हैं खीर, चूर्मा, पूरी और ये समय तुम्हें अपने हाथों से खिलाओंगा आओ अन्यथा विलम होगा शमा खीचे स्वामी, मैं अपी पारण नहीं कर सकती क्यों? क्यों नहीं खा सकती? तुमने ही तो कहा था कि वरत के चौती दिन तुम पारण से अपना वरत संपन करोगी? देखो, अब समय आ गया, आँ चौता दिन है तुम तीन दिन से भूकी हो, तुमने कुछ नहीं खाया तो भीतर शक्ती कैसे आएगी? स्वामी, मैं तीन पहल कुछ न खाऊना, तो मरना सन हो जाता हूँ स्वामी, क्यों शुब बाते कर रहे हैं? शुब शुब बोले स्वामी, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूँगी मुझे मेरा संकल, मेरा प्रण ग्यात है आज सूर्यास्त के बाद, पती पूजन के बाद ही मैं अपना पारण करूँगी अभी मुझे शमा कीजिए किन्तु देवी, तुमने तो कहा यदि आप बार बार मनोहर करेंगे, तो मैं आपको नकान नहीं सकूंगी स्वामी कि तो तब मेरा तीन दिन का व्रत प्यार चला जाएगा उचित है, तो फिर मैं भी नहीं जाऊंगा, सूर्यास तक तुम्हारे निकट ही रहूंगा उसका क्याल अब स्वामी, कार्य या कर्टब्य अधूरा जोड़ने से अनुष ठान भी अधूरा रह जाता है, और कार्य का महत्व तो सबसे अधिक है सूर्मी, अब यहां रहने के स्थान पर मुझे अपने साथ क्यों नहीं ले जाते सूर्मी मुझे अपने साथ ले जाईए, मुझे ले जाईए ना सूर्मी नहीं प्रिये, तुम तीन दिनों से भूकी हो, एक पाओ पर खड़ी हो, इतना कठोर वर्थ कर रही हो एक अनका दाना नहीं, जल की बून नहीं, कुछ भी ग्रहन नहीं किया तुमने, देखो मैं तुम्हे अपने साथ वन में जाने के नमती नहीं दूगा, इस सवस्था में इतनी गर्मी में मैं तुम्हे अपने साथ वन नहीं ले जा सकता किन्तो तुमने उचित कहा, परिस्तिती कोई भी हो, परिश्रम तो परमधर्म है, मुझे जाना होगा, मेरे जाने का समय हो गया है, परिस्तिती कोई भी हो, परिश्रम तो परमधर्म है, मेरे जाने का समय हो गया है, नहीं, आप ऐसा क्यों कह रहे है स्वामी, आपको कही नहीं क्छानत्य टूंग Phase 16 watch टूब इत्तिविचलित क्यों हो रही हो तो मात्र अपने दिन्चरियो के नुछ सालंवन् было वात कह रहा हूं Uh, और तुम तो ऐसी रो रही हो जैसे मैं संसार छोड़के जा रहा हूं कि इस पढुत आप से वह संपते बद्रकेAK I जरवथा उच्छी थी कहा सत्यवान ने उसके संसार छोड़ कर जाने का समय आ गया है स्वाब्य आप क्यों बार-बार जाने की बात कर रहें स्वाब्य वे आपको कही नहीं जाने दूंगी आप जहां जाएंगे वे वह ही आपके पीछे-पीछे आ जाओंगी फिर वो वन हो या यम लोग प्री मुझे शमा कर दो मेरे शब्दों ने आपको बहुत आहत किया मेरे ये आश्य नहीं था स्वाबी तो मान लीजे न मेरा निवेदन ले चलिए न मुझे अपने साथ आज मैं एक पल के लिए भी आपको अकेला नहीं छोड़ना चाती साया बन कर आपके साथ रहना चाती पूतर सावितरी की अगर इतनी प्रबल इच्चा है तो उसको अपने साथ लेकर जाओ वैसे भी इससे पहले इसने कोई इच्चे वेक्त नहीं किये और नहीं कहीं जाने का अनुरोद किया है बस हमारी सेवा में लीन दैती है पूतर उसकी ये इच्चा पूर्ण करो हाँ पूतर नारी के मन की था पाना अत्यंत कठिन है वो जो कहती है या करती है उसके पीछे कोई न कोई बड़ा कारण अवश्य होता है इसलिए तुम सावित्री पुत्री को भी अपने साथ ले जाओ जैसी आपके आग्या पिता जी प्रणाम माता प्रणाम पिता श्रुप सदा सुहागन रहो यही एक इच्छा तो है मेरे मन में कि आपका ये आशरवाद वलित हो इसके सिवाय और कुछ नहीं चाहिए मुझे चलो इच्छा निच्छा नहीं धर्म सर्वोपरी है मैं अपना धर्म अपना दायत अवश्य निभाऊंगा सावित्री यह उचित स्थान है तुम यहां विश्राम करो मैं अपना कारिया समाप कर शिक्र लोटता हूं तुम यहां पैट कर मेरी प्रतिक्षा करो यहां तुम यह कैसा अशुब्रहम था मेरा स्वामी स्वामी क्यों आ रहे हैं मेरे मन में ऐसे अशुब्वचार नहीं नहीं ऐसे बुरे वचारों का मन में आना उचित नहीं जाओ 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 यहां तो आगे कुआँ पीछे खाई है यम्देव के आदेश का पालन तो करना ही होगा किन्तु इन देवी के निकट जाने में भी संकट है जाओ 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 रप मेजब कर दो जा मैं एदाना कर दो लाए वा सा ऴार डा जॉाए, वार दो, वार जा जार अजाना कर दो, जार उआना कर दो, जारा है, हम दो भते हैं. स्वामी क्या हो सावेत्री? स्वामी, स्वामी आगे एक विशेला कंटक है साफ थानी से चलिए स्वामी अब ये चुप जाता आपको सावेत्री ये कोई विशेला सर्फ नहीं है मातरे काटा है कि तुम सो इस स्वान में मैं बाले आवस्था से आता हूँ तो इन कंटकों को आभास है मुझे तुम चिंदा मत करो सावेत्री मैं शिग्र लोटता हूँ संबले मैं ठीक हूँ सावेत्री मेरी चिंदा मत करो मैं ठीक हूँ सावेत्री मैं ठीक हूँ सावेत्री स्वाबी सम्हाली स्वाबी स्वाबी अपने ऐसी असाफधानी क्यों की सावित्री तुम व्यर्थ में चिंति धोती रहती हो कि तु स्वाबी तुम्हें पता है न मेरा कार यह कुछ ऐसा है आज ते कभी कोई हानी नहीं पहुंची लाओ ये कुलहरी देदो मुझे देदो ना बस ये डाल काट लूँ फिर साथ में घर चलेंगे लाओ देनेवाद प्रभू यम्देव जब तक देवी सावित्री सत्यवान के साथ है हुटके प्राण लेना असंभाव है तुमने उचित ही कहा जब तक पती धर्म पर आयना नारी अपने पती के साथ है हम उसके पती के प्राण नहीं ले सकते देवी सावित्री को सत्यवान से दूर करना ही होगा माँ मा कीचे मुझ पर मेरे स्वामी का कोई आहत ना हा तया कीचे माँ तावित्री थोड़ा जल दो ना प्यास लग रही है स्वामी मैं अभी लाए अभी लाए यहीं उचीत आवसर है प्यास यह ओ रुरा हूम है स्वामी सार, यह सर यहां कहां से आग है, स्वाबी मेरी ये युपति भी असफल हो गई स्वाबी, स्वाबी, अब ठीक है प्यास के करण उच्छी थो रहा हूँ स्वाबी, समा ली जल, जल, जल स्वाबी, ली स्वाबी, स्वाबी स्वाबी स्वाबी, स्वाबी स्वाबी, स्वाबी स्वाबी, क्या हो कि आपको, स्वाबी स्वाबी, यह है, यह क्या सी प्यास है मेरे प्राण सो कुरें, स्वाबी स्वाबी, स्वाबी, कुछ नहीं होगा आपको मैं हूँ आपके बास स्वाइथ, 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 झाल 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 того कि एला झाल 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 झालन झाल है एल तो अ कोर में है,osis कई है이에ता है कि इसालेदे है। कर्ष घडता है.. तू जो उन खुता है जड़े कि भल आपसे क CT-1 में जड़ें खाECT 5 संगले के फिसाने नहे उता है कर दो कर दो कर दो सवी सवामय फ्या हो गिया अपको यह रही हो सकता कि कैसे होंगे अबा कि कैसे उने दिया आपने सवामय रेत्र कोले सवामय कमेये ने सवामय मुझे ख्षमा करना देवी आपके अद्वुत पति धर्म पर आयनता का साक्षी बनने पर भी मुझे अपना कर्तव्य तो निभाना ही था आ यझे जिए मैंली! मैंली! सुआवी किनतु मा कथा के आरंभ में मातां सावित्री का परिचय देते समय तो आपने कहा था कि अन्होंने स्वयम यम्देव को भी विवश्च कर दिया था अपने पती के प्राण स्वयम धर्म राज से सुरक्षित किये थे हाँ पुत्र उन्होंने वैसा ही किया जैसा मैंने कहा था यदि मेरे कारम अच्छे होंगे तो वो मुझे अवश्य मिलेगा जिसके मैं योग्य हूँ मैं आपको वचन देता हूँ आपकी पुत्री को कोई भी कमे नहीं उन्होंगा और यदिन के भाके में राज योग होगा तो इन्हें अवश्य मिलेगा मैं तीन पहले कुछ कर्थ होना तो मरना सन हो जाता हूँ तुम्हारी सारी कामना अवश्य कुरी होगी कोई चाहा कर भी ने रोख सकता तुम जो चाहो की होगा सावित्री तुम जो चाहो की होगा सावित्री अब जहां जाएंगे मैं आपके पीछे पीछे आ जाओंगी हे माता गायत्री वेदो की अधिश्टात्री देवी ना तंत्री बाधते वीना ना चक्रो बाधते रत ना आपती सुख में देत या शादपी शतादमदा हाँ हर्थान जैसे वीडा तारों के बिना बजाई नहीं जा सकती मेरा पईये का रत नहीं हो सकता वैसे ही एक स्त्री बिना पती के सुख नहीं पाती चाहे वो सौ पुत्रों वाली ही क्यों ना हो माता अज मेरे धर, मेरे कर, और मेरे पती के प्रती मेरे प्रेग, मेरी आस्ता की परीक्षा है माता यदि मेरा पती धर्म परायरता सच्ची है, तो मुझे गती की शक्ती दीजे, कि यमदेब मेरे पती के प्राण मुझसे दूर नहीं ले जा सके माता. कुछ तो है, जो उचित नहीं है. लौट जाएए दिवी, आप इस प्रकार्यम लोग नहीं आ सकती, लौट जाएए और अपने पती के दाह संसकार के तैयारी कीजिए. हे धर्मराज, हे यमराज, यदि आप मेरे स्वामी के प्राण ले जाएंगे, तो आपको मेरे भी प्राण ले जाने होंगे. यदि दास अंसकार होगा, तो हम दोनों का होगा. अन्यथन नहीं होगा. नैनम छिंदंती शस्त्राणी नैनम दहती पावकर ना चैनम क्लेद्यन त्यापो ना शोश यती मारूता अर्थात आत्मा तो अजर अमर है ना इसे शस्त्र काट सकते हैं ना अगनी जला सकती है ना ही जल इसे गला सकता है ना ही वाई उसे सुखा सकती है तो पुत्री, तुम मात्र नश्वत देह के लिए व्यर्थ विलाब कर रही हो नहीं पुत्री, मुझे मत रोको मैं तो मात्र अपना धर्म निभा रहा हूँ साध्वी नाम तू, सिता नाम तू, शिले सते शृते सिते श्री राम पवित्रम पर, पति एकों विशेश्ष्टे हर्थात सदाचाह, सत, ज्यान और मर्यादा में रहने वाले सद और पती धंग परयांता स्वभाव की स्तिरीयों के लिए उनके पती ही पवित्रिग और परम विशेश्ट होते हैं उनके पेना वो अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकती इसलिए यदि स्वामी जीवत नहीं है तो फिर मेरे जीवत का भी क्या लाब प्रक्रिती तो इश्वर के अधीन है वो समस्त जीवों को उनके कर्म के अनुसार बार बार नवीन जीवन देती है यदि प्राणी का एक जीवन समाप्त नहीं होगा तो उसे नया जीवन कैसे प्राप्त होगा उसे अपने पूर्व जन्द के कर्म को सुधारने का आफसर कैसे मिलेगा यही नियती है और यही मेरा करतव्य तो फिर उचित है आप अपने धर्ब का पालन कीजिए और मैं अपने पती के प्राणों के साथ जाकर अपने धर्ब का पालन करूगी हट करने से तुम्हारी इच्छप पूर्ण नहीं हो जाएगी देवी आगे परलोग की नदी वैतरनी है उसे कोई भी मनुष्य सदेह पार नहीं कर सकता उसमें प्रवेश किया तो वहीं रह जाओगी इसलिए लौट जाओ अन्यता न पती के प्राण के साथ जा सकोगी और ना ही उसका अंतिम संसकार करने लौट सकोगी ये तो यमराज ने उचित ही कहा है मा कोई भी जीव देह के साथ वेतरनी को पार नहीं कर सकता फिर माता सावित्री ने अपने पती के प्राण कैसे लौटाए अपनी द्रिर इच्छा शक्ती से पुत्र जब वेक्ती आत्मा को भुला कर शरीर का दास हो जाता है तो वहाँ आत्मा गौन हो जाती है किन्तु जब किसी की आत्मा देह के बंधनों को भुला दे तो वो शरीर भी आत्मा समान दिव्य हो जाता है पुत्र नारायन नारायन एग आत्रिमाता कुछ कीजी अन्यत्हा अनर्थ हो जाएगा क्या हुआ देवर्शी नारा किस अनर्थ की बात कर रहे हैं आप मा इस पुत्री को मैंने ही नाम दिया हो उसी को वहितरणी में उल्जा हुआ कैसे देख सकता हूं मा रोक लीजे पती वरता साधवी सावित्री और यमराज के मध्या इस वात विवात को रोक लीजे मा मा पुत्री वहितरणी में जारी रोक लीजे मा अनर्थ हो जाएगा मा किसी को रोकने की कोई आवशक्ता नहीं है देवर्शी किंटु मा पुत्री सावित्री वहितरणी कैसे पार करेगी यह यह संबभ नहीं है नाहीं यह विदिकाविदान है कदाचित वो वैतरनी में नहीं उतरेगी उसके पहले ही रुख जाएगी पर जाएगी रुख जाएगी रुख जाएगी रुख जेनुन से नहो नाँ झाल झाल